बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरे पास बुक है probability and statistics for engineer and scientist, ninth edition है और इसका चैप्टर नंबर सिक्स है और पेज नंबर है 187 और इस 187 पे जो प्रॉब्लम है वो है 6.18 और इसकी स्टेटमेंट है the height of 1000 students are normally distributed with mean 174.5 centimetre and standard deviation 6.9। अब ये जो 10,000 या 1000 दे दिया, ये हमारे पास कैपिटल एन होता है। जब इस तरह तादाद दी जाए तो हम उसको इस तरह से लिख लेते हैं कैपिटल एन, और यहाँ पर मीन जो है वो one seventy four, one seventy four point five दे दिया है। तो एवरेज इसकी 174.5 है और स्टैंडर्ड डेविएशन जो है सिग्मा जो है वो कितना है 6.9, और ये सारे के सारे सेंटीमीटर में हैं तो ये भी हमने सेंटीमीटर में लिखना है। Assuming that the heights are recorded to the nearest half centimetre, और uh, इसका मतलब ये होता है कि आप जो है ना पॉइंट फाइव से अबव हो तो नेक्स्ट में आप राउंड ऑफ कर देंगे और कम होगी तो पिछले में राउंड ऑफ कर दें। How many of these students would you expect to, यहाँ पर उसने तादाद पूछी है हाउ मैनी, तो तादाद का पूछ रहा है, ये आगे चलकर मैं बताऊंगा, लेकिन पहले जस्ट हम जो है यहाँ पर जस्ट probability फाइंड आउट कर रहे हैं कि would you expect to have the height less than 160 centimetre. तो सबसे पहले हम पार्ट ए को करने लगे हैं, तो पार्ट ए में उसने probability सबसे पहले आप करेंगे less than 160 centimeter, तो ये 160 करेंगे, इसको स्टैंडर्डाइज करेंगे, स्टैंडर्डाइज में x minus mu divided by sigma और लेस देन करेंगे 160 माइनस और मीन इसका है 174.5, डिवाइड करेंगे इसको 6.9 पे और इसको लिख लेंगे यहाँ पर probability ऑफ z और ये आ जाएगा लेस देन। आप यहाँ से कैलकुलेटर लेंगे, कैलकुलेटर में आपके पास यहाँ पर होगा 160 और इसमें माइनस कर देंगे 174.5 bracket close divided by 6.9, तो ये करेंगे और इक्वल कर देंगे और ये आ जाता है माइनस टू पॉइंट वन ज़ीरो, तो ये माइनस टू पॉइंट वन ज़ीरो आ जाएगा। मीन जो है वो इसका किस जगह पर होगा, मीन है 174.5। अगर मीन यहाँ पर है तो आपसे 160 से बिलो मांग रहा है तो 160 जो है ना वो यहाँ पर होगा 160, तो इससे बिलो आपसे ये एरिया जो है वो आपसे मांग रहा है, तो ये वाला एरिया मांगेगा। तो जबकि हमने इसको जब स्टैंडर्डाइज किया, सॉरी स्टैंडर्डाइज किया तो ये जो ये एक्स का स्केल है, लेकिन जब हमने इसको स्टैंडर्डाइज किया तो ये जो एक्स का स्केल है ये स्केल यहाँ पर बन जाएगा ज़ीरो और यहाँ पर ये बन गया है माइनस टू पॉइंट वन ज़ीरो और ये इससे बिलो एरिया जो है ना कहाँ तक, ये माइनस इन्फिनिटी तक। तो जब भी जो टेबल है हमारा normal distribution का टेबल है वो हमें हमेशा लेफ़्ट साइड का एरिया दे देता है। अगर बिलो का होगा तो हम डायरेक्टली हम जो है वो जाके टेबल में एरिया जो है वो देख लेते हैं। तो अब हम यहाँ पे normal distribution का टेबल लेकर आते हैं। तो ये normal distribution का टेबल है आपके सामने और ये यहाँ पर आप देखें कि जो जेड की वैल्यू है वो माइनस टू पॉइंट वन ज़ीरो है। तो जब ये लेफ़्ट साइड पे होगी तो हम डायरेक्टली normal distribution में देख लेते हैं और ये टेबल है माइनस टू पॉइंट वन और ये देखें माइनस टू पॉइंट वन और इसको यहाँ पर ज़ीरो में देखेंगे तो ये आता है point zero one seven nine, point zero one seven nine. तो ये इसकी probability आएगी ज़ीरो वन सेवन नाइन, तो ये इसकी probability आ जाती है। अब इसमें देखें यहाँ पर उसने जो प्रॉब्लम में कहा था हाउ मैनी, हाउ मैनी कहा था of these students would you expect to have heights less than this. तो हाउ मैनी जब कहा है ये तो हमने probability निकाली। तो अब जब हम तादाद की बात करेंगे तो हम फाइनली हम इसके साथ जो है वो बेसिकली इस टेन थाउजेंड को मल्टीप्लाई करेंगे, तो सॉरी वन थाउजेंड को। तो ये वन थाउजेंड को हमने मल्टीप्लाई किया, जब इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास आ जाता है one thousand into zero point zero one seven nine, तो ये कितना आ जाता है सेवनटीन पॉइंट नाइन, जो कि अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू एटीन जो है यहाँ पर eighteen students we would expect the, that the uh, height uh, would be less than the 160 centimeter, यानी कि 18 स्टूडेंट्स की जो हाइट है वो 160 centimeter से लेस होगी, हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो ये आपने फाइनली जो आंसर होता है उसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर लेना होता है जो 1000 है उसके साथ। इसके बाद हम जो है ना इसका पार्ट बी की तरफ आते हैं। तो पार्ट बी में उसने कहा बिटवीन जो है वो फाइंड आउट करना है। तो बिटवीन जो है वो क्या होगा, x is greater than 171.5 less than यहाँ पर 182.0। तो इसको हम यहाँ से स्टैंडर्डाइज कर लेंगे। तो स्टैंडर्डाइज कैसे करेंगे, इसको z में कन्वर्ट करना है। तो z में कैसे करेंगे, 171.5 माइनस 174.5 डिवाइडेड बाई इसको क्या करेंगे 6.9।
और लेस देन करेंगे x minus mu divided by sigma और इसके बाद लेस देन यहाँ पर 182.0 माइनस 174.5 और इसको डिवाइड कर लेंगे किस पे, यहाँ पर 6.9 पे। तो इसको अब हम जो है ना यहाँ पर लिखेंगे तो ये probability आ जाएगी और यहाँ पे आप normal distributions के, के लिए आप इस कैलकुलेटर में चले जाएंगे और यहाँ से आप चेंज करेंगे। ये देखें 171.5 और बाकी ये सारे का सारा वही है, तो ये आता है 0.43, तो माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर थ्री आ गया और ये लेस देन जी हो जाएगा और ये लेस देन आ जाएगा। अब आप इसको यहाँ से चेंज करेंगे किसको, 171 के बजाय यहाँ पर अब है 182.0, तो आप इसको यहाँ से ख़त्म कर दें 182.0 और इसको इक्वल कर दें तो ये आता है 1.09, तो 1.0 और 9 आ जाएगा। तो ये देखिए हम ग्राफ ले आए हैं, तो इस ग्राफ के अंदर आप यहाँ पर देखें जो वैल्यू है यहाँ पर मीन होता है 174.5 हो गया और इसकी वैल्यू जो है बिलो वाली 171 यहाँ पर आ जाएगी, 171.5 और अपर वैल्यू है यहाँ पर 182, तो ये आ जाएगी 182। तो इसको जब हमने स्टैंडर्डाइज किया है तो स्टैंडर्डाइज का जो स्केल है उसमें ये वैल्यू आ गई 1.09 जी के केस में, ये एक्स का स्केल है, और ये जो है ना आ जाती है 0 और ये आ जाती है minus four zero point four three. तो ये इसके दरमियान जो है ये एरिया आपने फाइंड आउट करना है। अब इस एरिया को कैसे फाइंड आउट करें ये हम जो है जानते हैं कि हम normal distribution में जब भी किसी वैल्यू को देखेंगे, आप इसको देखेंगे तो वो इससे लेकर आपको यहाँ पे माइनस इन्फिनिटी तक ये एरिया देगा, और अगर आप 1.09 को टेबल में देखेंगे तो वो वहाँ से लेकर यहाँ तक इस एरिया को टेबल में दे देगा। तो आपने क्या करना है, इस एरिया में से इस जो ये जो लाइन है माइनस इन्फिनिटी से लेकर 1.09 तक, इसमें से इसको माइनस करना है। तो आप यहाँ पर पहले लिखेंगे minus infinity less than z less than 1.09 और इसमें से माइनस करना है किसको, minus infinity less than z less than minus zero point four three को। तो ये आ रहा है 1.0 और ये 9 बिल्कुल आखिरी वैल्यू होगी इसके नीचे eight six two one, eight six two one.
तो ये आता है 8621 और ये माइनस होगा 0.43 और हम टेबल में जाएंगे, इसमें माइनस के साथ 0.43, तो ये 0.430, 1, 2 और 3 ये आ जाएगा। ट्रिपल थ्री सिक्स इसके ऊपर है यहाँ पर 0 1 2 3, तो ये आ जाएगा ट्रिपल थ्री सिक्स आ रहा है। तो आप यहाँ पर लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट ट्रिपल थ्री सिक्स। अब इसके बाद इसको कैलकुलेटर से जो है ना वो सॉल्व कर लेंगे, तो point eight six two one minus point triple three six, तो ये करेंगे तो आपके पास आ जाता है five two eight five, five two eight five. तो ये आपका आंसर आ गया है पार्ट बी का। इसको भी हमने 1000 के साथ मल्टीप्लाई कर देना है, तो 1000 मल्टीप्लाइड बाई पॉइंट फाइव टू एट फाइव, तो ये आ जाता है 528.5, मतलब अप्रोक्सीमेटली 529 स्टूडेंट्स height lies between 171.5 to 182 आ जाता है। अच्छा, ये जब आ जाता है equal to C exactly equal to one equal to 175, uh, centimetre, तो जब इस तरह से आता है तो ये normal distribution है। normal distribution में जब भी equal to आएगा तो उसको हम डायरेक्टली equal to 0 रखेंगे, क्योंकि normal distribution एक कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन है, तो कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन में हमेशा greater than या लेस देन की फॉर्म में होता है। equal to की फॉर्म में जब भी आप probability निकालेंगे तो वो equal to 0 हो जाएगा। इसको आपने डायरेक्टली ये लिख लेना है। उसके बाद जो है यहाँ पर डी पार्ट आ रहा है, तो डी पार्ट में उसने बताया कि probability निकालनी है x is greater than 188 centimetre, तो x is greater than 188, तो आपने इसको फाइंड आउट कर लेना है। X minus mu divided by sigma greater than 188 minus 174.5 divide करना है 6.9 पे, और इसको जो है ना कैलकुलेटर से सॉल्व कर लेना है कि ये क्या आ रहा है। तो हमने कैलकुलेटर ले लिया, कैलकुलेटर से हम इसके ज़रिए ऊपर चले गए, तो 188 ये किया, 188 ये इक्वल आया 45/23 और ये आता है 1.96 आता है, तो ये 1.96 आएगा।
और इसके लिए यहाँ पर हम जो है ये टेबल जो है ना, ये ग्राफ ले आते हैं। आप इस ग्राफ में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है इसकी जो वैल्यू होगी, मीन की वैल्यू होगी वो 174.5 होगी और ये 188 आ रहा है, तो 188 यहाँ पर हो जाएगा और इससे ऊपर ये वाला एरिया हमें चाहिए। तो आपको मालूम है कि जब भी आप टेबल को देखते हैं तो वो टेबल आपको पहले तो आपने जी में जाना है, फिर आप टेबल में देखना है, डायरेक्ट आप एक्स के को नहीं देख सकते हैं, पहले आप जी में चले जाते हैं। सॉरी, ये एक्स किया, ये जी किया, यहाँ पर ज़ीरो आ गया। जब एक्स इसको ट्रांसफॉर्म किया तो ये 1.96 आया, हमने ऑलरेडी कर दिया। अब अगर इस 1.96 को टेबल में देखेंगे तो वो यहाँ से लेकर आपको यहाँ तक एरिया देगा, यानी कि इसकी लोअर लिमिट की माइनस इन्फिनिटी है इस तक। तो आपने क्या करना है कि आपने टोटल, जबकि आपने यहाँ पर ये जो आखिरी लिमिट है ये प्लस इन्फिनिटी है, तो आपने क्या करना होता है कि माइनस इन्फिनिटी से लेकर प्लस इन्फिनिटी इसमें से इसको माइनस करना है। तो इसको अगर जब greater than की फॉर्म आए तो बस आप ये याद रख लें कि हमेशा आपने इसको one minus probability of x is less than one point nine six कर लिया करें। ऐसे भी किया जा सकता है, या इसको minus infinity to plus infinity और फिर probability of x is greater than minus infinity to one point nine six करेंगे, तो इस तरीके से भी किया जा सकता है। बहरहाल आप डायरेक्टली आप ऐसे भी कर सकते हैं। ये टेबल आ गया 1.9 को 0, 1, 2, 3, 4, 5 और 6, तो 0.975 आ जाता है। तो आपने 0.975 करना है, 0.975, तो इसको आपने 1 से माइनस करना है, तो कैलकुलेटर लेना है, तो 1 माइनस 0.975 करेंगे और इक्वल हो जाएगा वन बाई फोर्टी और इसको देखेंगे 0.025, तो ये 0.025 आ जाएगा। अब ये है probability, probability of x is greater than 188। तो 188 से ज़्यादा हाइट होने की जो probability है किसी भी स्टूडेंट्स की वो, वो पॉइंट ज़ीरो टू फाइव है। और अगर हम इसके साथ, अ, 1000 जो शुरू में दिया था उसको इसकी probability के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आ जाएंगे, दैट इज़ 25। तो 25 स्टूडेंट्स, अ, जो हैं उनकी height, अ, greater than 188 centimetre है। तो ये प्रॉब्लम यहाँ तक ही था।